हेलो एवरीवन, आज है 30 मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IDFC First Bank के बारे में। देखिए, IDFC First Bank और आईडीएफसी लिमिटेड दोनों ने ही 52 वीक्स का हाई लगा दिया है। काफ़ी बड़ी रफ्तार देखने को मिली है और नतीजे के बाद ये रुक ही नहीं रहा है। वीडियो में बातचीत करेंगे IDFC First Bank को लेकर कि यहाँ पर मोमेंटम बन रहा है कि नहीं और जो ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है वो ब्रेकआउट कहाँ तक जा सकता है, लॉन्ग टर्म का क्या आउटलुक हो सकता है और शॉर्ट टर्म का भी। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो IDFC First Bank का जो शेयर है वो सेवेंटी वन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। आज भी तेज़ी है तकरीबन दो परसेंट की, हालांकि बड़ी रफ्तार पकड़ी थी, अभी थोड़ा सा करेक्शन आया ज़रूर है, लेकिन वापस से ये इसी रेंज के आसपास आपको ट्रेड करता नजर आ सकता है। लेकिन जहां तक बात करें पिछले एक महीने की तो ग्राफ काफ़ी इंटरेस्टिंग है। बारह परसेंट की बड़ी रफ्तार इसने दिखाई है, सिक्सटी थ्री रुपीज़ से तेज़ी बनी। देखिए, जब तेज़ी आती है एक तरफा, बाद में कुछ टाइम के लिए करेक्शन आता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मुझे हैरानी नहीं होगी कि अगर ये सेवेंटी टू, सेवेंटी थ्री रुपीज़ के आसपास जाता है, बाद में वापस गिरकर ये सत्तर के नीचे आ जाएगा, तो वो हैरानी वाली बात नहीं होगी, वो एक्चुअली में एक हेल्थी करेक्शन होगा। यहाँ पर अगर हम बात करें पिछले एक साल की, तो अगर आप देखो तो ग्राफ काफ़ी शानदार है, एक साल में पैसा डबल करके दिया है। और अगर आप इसके लो से कंपेयर करोगे तब तो ऑलमोस्ट तीन गुना भी पैसा इसने करके दे दिया है। ट्वेंटी नाइन रुपीज़ तक गया था ये, बड़ी रफ्तार पकड़ी थी इसने, सिक्सटी टू रुपीज़ तक गया, वापस करेक्शन दिखाया था और ये लंबा करेक्शन था, सिक्सटी टू रुपीज़ से फिफ्टी थ्री रुपीज़ तक आया था ये। और उसके बाद जो इसने दोबारा से गियर चेंज किया है वो शानदार है, दोबारा से बड़ी रफ्तार इसने दिखाई है। जहाँ तक पिछले पाँच साल की बात करें तो पाँच साल का भी सबसे हाईएस्ट लोवेल जो प्राइस है वो अभी है। इससे पहले भी ये गया था तकरीबन सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट रुपीज़ के करीब, वहाँ से गिरा था, काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ तक आ गया था, आधा हो गया था, उससे भी कम हो गया था ये। तो काफ़ी बड़ी गिरावट थी, लेकिन दोबारा से बड़ी रफ्तार पकड़ ली। इससे पहले भी हमें इस तरीके की तेज़ी देखने को मिली थी कोविड के दौरान, जब भी आपको अट्ठारह रुपये पर मिल रहा था कोविड में, और तेज़ी पकड़ी थी, ऑलमोस्ट सत्तर तक चला गया, बाद में बड़ा करेक्शन आया, वापस तीस रुपये के नीचे गया, अब वापस बड़ी रफ्तार दिखा रहा है। और इस बार की तेज़ी इसीलिए मायने रखती है क्योंकि नंबर्स अच्छे आ रहे हैं, नंबर्स अच्छे आ रहे हैं और ये बड़ी बात है। इससे पहले भी जब ये तेज़ी आई थी तो नंबर्स अच्छे आए थे, लेकिन उसके बाद नंबर्स एक दो क्वार्टर में उतने अच्छे नहीं आए, वापस गिरा। लेकिन अभी वापस पिछले पाँच छः क्वार्टर के नंबर्स अगर आप देखो तो बहुत शानदार है। और उसके बाद जो इसने गियर चेंज किया है, जो तेज़ी दिखाई है, वो भी काफ़ी बढ़िया है। IDFC First Bank आज वॉल्यूम देखेंगे तो बहुत अच्छे हैं, एक करोड़ चालीस लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते नजर आ रहे हैं, काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर हम बात करेंगे इस बैंक को लेकर तो हालांकि जियोजीत की बाय करने की सलाह थी, सेवेंटी फाइव रुपीज़ का का यहाँ पर टारगेट था। मोतीलाल ओसवाल की भी खरीदारी करने की रिकमेंडेशन थी, यहाँ पर भी सेवेंटी फाइव रुपीज़ का टारगेट ही था। According to Money Control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा है। जहाँ तक बात करी जाए कंपनी इस बैंक को लेकर, तो डिविडेंड की अगर मैं बात करूँ तो हालांकि वो पे करना इसने बंद कर दिया, दो हज़ार अठारह में आखिरी बार पे किया था, उसके बाद पे नहीं किया। लेकिन मुझे लगता है कि अब शायद पे करना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैं इनका प्रॉफिट अगर आपको दिखाऊं तो आप देखिए इससे पहले कोई खास प्रॉफिट नहीं था। तो ऐसे में डिविडेंड पे आउट कोई तुक नहीं बनता इसका। लेकिन अभी अगर आप last quarter last financial year में देखो तो भैया दो हज़ार चार सौ पचासी करोड़ का इनको मुनाफा हुआ है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट है। और अगर इसी तरीके से प्रॉफिट इनके बढ़ते रहे तो बहुत जल्दी ये डिविडेंड पे आउट भी शुरू कर सकता है। ये हमने देखा है कि कई सारी कई सारी सरकारी बैंक्स जो दिक्कतों में थी, उसने 2015 के बाद डिविडेंड पे करना बंद कर दिया था, लेकिन दो लेकिन पिछले साल से पे करना शुरू कर दिया, जैसे कि बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, जैसे कि पंजाब नेशनल बैंक हो गया, तो वो हमने देखा है। तो सेम चीज़ शायद यहाँ पर भी शुरू हो सकती है। और जहाँ तक बात करी जाए इनके रेवेन्यू की, तो भैया रेवेन्यू में भी बड़ी रफ्तार आई है। जो रेवेन्यू सोलह सत्रह हज़ार करोड़ थे वो बाईस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा के देखने को मिल रहे हैं। जो प्रॉफिट पहले बहुत कम हुआ करते थे, हालांकि लॉस भी था, वो अभी भैया बड़े प्रॉफिट्स में आ चुके हैं, जो कि बेहतर चीज़ है। IDFC First Bank के बारे में अगर हम बात करने जाए तो इनका जो पी रेशियो है वो अट्ठारह का है, सेक्टर पी पंद्रह का है। महंगा कह सकते हो आप इसको, अब ये थोड़ा सा महंगा हो रहा है। और अगर थोड़ा सी और तेज़ी पकड़ ले, देखो होता क्या है पता है कि अगर यहाँ से ये थोड़ा सा और ऊपर चढ़ गया, जैसे कि अस्सी तक चला गया, तो डेफिनेटली ये फिर महंगा हो जाएगा। लेकिन हाँ, तब इस अगर इसका प्रॉफिट इसी तरीके से बढ़ता रहता है तो फिर वो एडजस्ट भी हो जाएगा। 56% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। जहां तक बात करें अगर हम शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में जो प्रमोटर के पास होल्डिंग है वो 39.99% की होल्डिंग है। और देखो यहाँ पर ना एक बड़ा इवेंट होने वाला है बहुत जल्दी फ्यूचर में, वो है IDFC First Bank और आईडीएफसी लिमिटेड दोनों का मर्जर की चर्चा हो रही है। और जब होगा तब होगा, लेकिन आईडीएफसी लिमिटेड भी अगर आप देखो तो ये भी भैया अपने काफ़ी बड़ी रफ्तार पकड़ी है। इसका भी चार्ट पैटर्न सेम ही है, बड़ी तेज़ी इसने भी दिखाई है, 52 वीक्स हाई पर ये भी बैठा हुआ है। अगर बात करी जाए शेयर होल्डिंग को, जैसे कि मैंने कहा 2.72% म्यूचुअल फंड के पास है, 4.97% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 19.30% एफआईएस लेकर बैठे हैं यहाँ पर। रिटेल और अदर की मिलाकर होल्डिंग बनती है 33.02%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 13.55% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल मैं कहूँगा कि बैंक अच्छा है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इसने पिछले कुछ क्वार्टर में दिखाया है। अगर आप नंबर्स की तरफ देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस देखो तो बहुत तेज़ी से बढ़े हैं यहाँ पर, और यही वजह है कि शेयर प्राइस में भी आपको तेज़ी देखने को मिली है। जो रेवेन्यू इनके पिछले साल मार्च में पाँच हज़ार तीन सौ पचासी करोड़ थे, वो एक ही साल में सात हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ पर आ गए। मतलब बड़ी तेज़ी से रेवेन्यू में ग्रोथ आया और प्रॉफिट ने तो झंडे गाड़े हैं यहाँ पर। तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ का प्रॉफिट आठ सौ करोड़ तक क्वार्टरली जा चुका है ये। लेकिन हाँ, अभी एक्सपेक्टेशन बढ़ चुकी है इससे। अभी जब नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे तो एक्सपेक्टेशन होगी कि भैया आठ सौ करोड़ का प्रॉफिट था लास्ट क्वार्टर में, अब उससे ज़्यादा का होना चाहिए। ठीक है, सेम चीज़ रेवेन्यू को लेकर भी होगी कि जब सात हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ का इनका रेवेन्यू था, अब उससे ज़्यादा होना चाहिए। दिखाता है तो, तो वापस से जो मोमेंटम है वो आपको बरकरार देखने को मिलेगा। लेकिन अगर नहीं दिखाता, क्योंकि अगर आप देखो तो इससे पहले भी जब अच्छे प्रॉफिट्स आए थे, अगर हम यहाँ पर नज़र करेंगे तो आप देख सकते हो कि दो हज़ार इक्कीस में साढ़े चार सौ करोड़, मतलब चार सौ अस्सी करोड़ का इनका प्रॉफिट था, तो शेयर प्राइस में भी आपको वो जोश देखने को मिल गया। लेकिन बाद में जब वो घटता नजर आया दो हज़ार बाईस में, तो शेयर प्राइस में भी आपको वो चीज़ देखने को मिली यहाँ पर। और मैं यही कहूँगा कि अगर ये बढ़ता रहेगा तभी बढ़ता रहेगा जब इनके हर क्वार्टर के रिजल्ट जो हैं वो पिछले क्वार्टर के मुकाबले अच्छे देखने को मिले, बेहतर देखने को मिले। एक क्वार्टर भी बीच में ख़राब आता है तो भैया पूरा गेम ख़राब हो जाता है यहाँ पर। तो अभी के लिए मैं कहूँगा कि जो मोमेंटम है वो बरकरार है, खरीदारी करी है बने रहिए। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मैं कहूँगा कि थोड़ा सा मैं इंतज़ार करूँगा, क्योंकि अभी अगर आप इसका ग्राफ देखोगे तो एक बड़ी रफ्तार इसने पकड़ी ज़रूर है और अभी थोड़ा बहुत करेक्शन बन सकता है यहाँ पर। और मुझे लगता है कि अगर ये पैंसठ के आसपास जाता है, पैंसठ के आसपास जाएगा तो ख़रीदारी के मौके बन सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर ख़रीदारी करी है तो बने रहिए, बेचने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको रिस्क ही लेना है तो, तो भी आप बाय कर सकते हो यहाँ पर। लेकिन हाँ, यह है कि रिस्क ज़्यादा होगा, रिवॉर्ड कम होगा यहाँ पर। और एक कंफर्टेबल लेवल मुझे लगता है कि पैंसठ, साठ से पैंसठ के आसपास मुझे कंफर्टेबल लेवल लगता है एंट्री करने के लिए। और बैंक निफ्टी भी अपने ऑल टाइम हाई पर बैठा हुआ है, तो एक हल्का फुल्का करेक्शन वहाँ पर भी बन सकता है। अभी तो देखो बाज़ार से सब कुछ अच्छी खबर आ रही है, अभी यूएस से कोई ऐसी बड़ी अपडेट निकल कर आई नहीं है। उनकी जो डेट, डेट सीलिंग है उसको बढ़ाने को लेकर चर्चा होने वाली है और उसका जो इम्पैक्ट है वो यूएस के बैंकिंग सेक्टर पर भी आपको बढ़ता हुआ नज़र आ सकता है। और अगर वहाँ कुछ होता है तो भारत के बैंकिंग सेक्टर में भी आप थोड़ा बहुत डेंट महसूस करोगे। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भारत को बहुत बड़ा असर होगा, भारत को उतनी बड़ी असर नहीं होगी, कोई उतने बड़े झटके नहीं लगेंगे। और लॉन्ग टर्म के लिए भारत का जो परफॉर्मेंस रहने वाला है Stock Market का वो काफ़ी शानदार रहने वाला है। तो यही कहूँगा, मार्केट में निवेशित हो तो निवेशित रह सकते हो। और जहाँ तक बात है IDFC First Bank की, अच्छा बैंक है, लोग इसको दूसरा एचडीएफसी कहते ज़रूर है, लेकिन मैं मानता हूँ कि अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन दूसरा एचडीएफसी नहीं बनेगा, लेकिन बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस ज़रूर ये दि-, ये दिखा सकता है लॉन्ग टर्म के लिहाज से। तो ख़रीदारी करी है, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करना, ज़्यादा मत खरीद लेना यहाँ पर, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ कि शायद थोड़ा बहुत करेक्शन आने वाले दौर में आपको देखने को मिल सकता है। और क्योंकि बाज़ार में अभी भी काफ़ी ज़्यादा खबरों का माहौल जो है वो गर्म रहने वाला है यूएस की वजह से। तो यही कहूँगा कि शॉर्ट टर्म में एक डेंट लगने की उम्मीद ज़रूर है और ऐसे में ख़रीदारी के मौके नीचे के लेवल पर बनते हुए नज़र भी आ सकते हैं। बाकी मर्ज़ी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IDFC First Bank के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.